नमस्तान जो स्वेडिपूर देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ डॉक्टर मीना शर्मा राजुस्थान की राजनीती में डॉक्टर की रोडी लाल मीना एक ऐसा चर्चित नाम है जो हमेशा सुर्थ्यों में रहता है चाहे सत्ता में हो चाहे विपक्ष में इस वक्त बी जब से चुनाव के नतीजे आएं तब से वो सची वाले नहीं जा रहे है और इसके पीछे की एक बड़ी बज़ेद है चुनाव के नतीजे गिरते ना रहे थी चार जून को उस दिन की रोडी लाल मेना ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर लिखा रगुपुल जी की सदा चलियाई प्राण जाए पर वचन न जाए ये बात उन्होंने अपने उस बात को याद गिलाते हुए कही जो उन्होंने चुनाव के पहले कही थी दरसल डॉक्र किरोडी लाल मेना ने कहा कि पुर्धान मंत्री जब रौसा आये थे तो उन्होंने उन्हें एक पर्ची भी थ जो सुधान मंत्री ने उनके जिन्मे की उन्हों सार सीफ मेंके दरसल लोगतवा कि नाव की परिनाम जबाए तो चार सीफ जो है वो बीजेपी हार गई है और इसी लिए विपक्ष कॉंग्रेस पार्टी जिसकी जीत हुए अव चार सीफ पर डॉक्र किरोडी लाल मिया से इ राजनी जीती में वदंधरा राजिस से भी वरिष्ठ है पांत साल लग्भग राजनी ब्राट बीजम्बर से नहीं है पहले सरकार में मन्तिक है और व्रष्ठ मेता है तो राजस्थान में बीजेपी के इस वक्ष मेताओं में से एक है दौक्र की रोडी मीना और वो अगर जन्ता के बीट चुनाव के पहले ये खहते हैं कि वो इस्तिफा दे देंगे और हमेशा जन्ता को जल्ग सेवा करेंगे अगर कोई एक बीपीट लोगसभा चुनाव में दीजे की खार जाती ही जो उनके जिन्में है लेकिन चुनाव में जन्ता ने डॉक्रे किरोडीलाल मेना की बात नहीं सुनी मेना समाज उनके साथ नहीं जा पाया डॉक्टर किरोडिलाल मेना का यह जो पूरा उप्तिके का पिस्ता है इसने बीजेपी की परिशानी को बढ़ाया हुआ है और कॉंग्रिस को एक मौका दिया हुआ है अब सवाल यह है कि Dr. Kirori Meena, VGP के वरिश्ध नेका के रूप में पार्टी की परिशानी को बढ़ाना चाहते हैं या पार्टी को आने वाले उप चुनाव के लिए तैयार करना चाहते हैं बाते इस तरह की भी आ रही है कि डॉक्टर किरोडी लालवेना अपने भाई को आने वाले उप चुनाव में तहीं तहीं सेटल करना चाहते हैं और ये भी इस वक्त जो इस्तिफे की राज़िती है इसके पीछे की कहानी है हालांकि डॉक्टर किरोडी मेना ने इस तरह की पूरी बात नहीं करी है लेकिन बाते इस तरह की वो रही है कि अगर वो इस्तिफा दे देते हैं तो हो सकता है कि उनका इस्तिफा स्विकार हो जाए इसे लिए इस्तिफा दिया नहीं जा रहा है या पर वो इंतजार कर रहे हैं कि उनके इस्तिफे की पूरी कहानी को राज्य की बीजेती या केंद्र का लेश्रित्म या पर राज्य की मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा अपनी तरफ से पहल करते हुए कुछ इस तरह से पूरी राज्य की जाथा को लिखा जाए मुख्यमंत्री की तरफ से कि डॉक्टर की रोड़ी मेना का सम्मान भी रहे वो अपने विभाग काताम भी करें कृष्यमं ग्रामीर विकास जो विभाग है उनके पास बहुत बड़ा मंत्राले है उसका बहुत बड़ा बजट है और उसमें बहुत बड़ा एक वर्ग है किसान वर्ग है ग्रामीर वर्ग है जिसके लिए सरकार को काम करना है ऐसे में डॉक्टर की रोडी मेना अपने मंत्राले के कामकाद को जल्दी से जल्दी टिकप करें क्योंकि मौनसुन दस तक देने वाला है और जो उनका विभाग है उसमें अभी बहुत सारा काम होना है तो विभाग के काम को कैसे रफ्तार दी जाए सरकार मिलकर कैसे काम करें इस तरफ मुक्तमंदी भजल लाल शर्मा खुद पहल करते हुए साम करें अगर डॉक्टर की रोडी मेरा तेज सम्मान और उनके वर्ष को ध्यान में रखते हुए ऐसा चाहते हैं तो सरकार ये भी करें या फिर डॉक्टर की रोडी लाल मीना अपना इस्तिफा दे और सरकार उसे स्वीकार करें लेकिन एक राख्ते पर जाने से विपक्ष को बात करने का मौका नहीं मिलेगा और साथी सरकार के कामों की रफ्तार बढ़ेगी ऐसे में जिन्मेदारी अगर डॉक्टर की रोडी लाल मीना एक ऐसी परेशानी में फंस ऐए है कि इस्तिफा दे तो भी पार्टी के हित्मे नहीं है उनके धुद के फिस्तिफान की जंता के हित्मे नहीं है कोंकि अब सरकार मुच्गे से काम करना शुरू की है फिर से अस फिरता आएगी, फिर से किसी और मंत्री को इस तरह से ये डेपार्टमेंट देना पड़ेगा तो BJP का आला कमान भी निश्चत रूप से इस पर नजर बनाये हुए हैं कि इस मुद्धे को कैसी टेकल करना है लेकिन बेहतर हुगा की BJP इस मुद्धे को जितना जल्दी टेक अप करे, जितना जल्दी इसका समाधान निकाले उतना जल्दी राज्य की जन्ता के विटास के कामू को रखता है ले डॉक्र की रोडी मीना BJP में भी रहे, BJP से बाहर भी गए, अपनी अलग पार्टी भी बनाई, आंदोलनों के लिए जाने जाते हैं, बड़े-बड़े आंदोलन की लेकिन अगर राज्य की लिहात से देखने, इतनी लंबी राज्य की पारी के बाद भी सत्ता में वो कुल 3-3 साल के अब तक की मंत्री है, और इस बार जो 6 महें उनके मंत्री काल की हुए हैं, उसमें कुल मिलाकर 4 साल, किसी भी इतने वरिष्ट राज्य के लिए, सरकार में इतना समय होना भी अपने आपने एक सवाल है, एक प्रश्नी खड़ा करता है कि आपकी क्या बज़य है, तो दॉक्र किरोडी मीना जो जन्ता के, जन्मानस के नेता के रूप में अपनी पहसान बनाए हुए हैं, आंदोलन सारी नेता के रूप में जाने जाते हैं, दबाव क की राजनीती करते हैं, इस वक्त राजस्तान की हिस्त में अगर कोई पैसला लेते हैं, तो चाहे वो इस्तिफा दे या नहीं दे, दोनों ही सिती में उन्हें इस मुद्दे पर जल्द सी जल्द कोई पैसला करना चाहिए, और सरकार के साथ पैसला कोई समाधान का राश्ता करना चाहिए